हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सरकारी सोर्स। दोस्तों, यदि आप भी अपनी पैन कार्ड को ऑनलाइन अप्लाई कर चुके हैं NSDL company की तरफ से, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को सिखाऊंगा कि आप कैसे पता कर सकते हैं कि आपकी पैन कार्ड अभी कहां फंसी हुई है, आपकी पैन कार्ड कब तक आपके घर पे पहुंच जाएगी। और दोस्तों, आप बिल्कुल सही जगह पे आए हुए हैं, आप चाहे तो यहां से अपनी पैन कार्ड को डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले आप अपनी क्रोम को ओपन करेंगे और यहाँ पे आपको टाइप करनी है, यहाँ पे आपको पैन स्टेटस NSDL type करनी है। यहाँ पे नीचे की तरफ आप आएंगे, सबसे पहले नंबर वेबसाइट के ऊपर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप देखेंगे आपको एप्लीकेशन टाइप में सबसे पहले सेलेक्ट करनी है। यहाँ पे न्यू पैन के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको एक्नॉलेजमेंट नंबर टाइप करनी है। जब भी आप अपनी पैन कार्ड को अप्लाई किए होंगे तो उसमें आपको एक एक्नॉलेजमेंट नंबर मिलती है, जो कि यहाँ पे आपको कंप्लीट फिल कर देनी है। यहाँ पे पेस्ट के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे कैप्चे को फिल करेंगे नीचे में और यहाँ पे आप सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप देखेंगे मेरी एक्नॉलेजमेंट नंबर, मेरी नाम। फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ आ रहा है साफ साफ कि आपका पैन कार्ड 14 फरवरी 2021 को रजिस्टर ऑफिस से, यहाँ से देख सकते हैं बिल नंबर दिखाई दे रहा है, आपके पते पे भेज दिया गया है। ये आपको 14 दिन के अंदर आपके घर पे प्राप्त हो जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं सारा कुछ दिखाई दे रहा है, जहाँ से भेजा गया उनका नंबर भी दिखाई दे रहा है। तो आप लोग भी पता कर सकते हैं कि आपकी पैन कार्ड अभी कहाँ फंसी हुई है, वहाँ से आपकी पैन कार्ड भेजी गई है या नहीं। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही।